हर्ष छिकारा ने खाई अपने छः महीने की बेटी की कसम। क्यों खाई हर्ष छिकारा ने कसम और किस लिए खाई, आइए जानते हैं इस वीडियो में। अंत तक बने रहें और वीडियो को स्किप न करें। आखिर इतनी पब्लिक के बीच हर्ष छिकारा ने अपनी बेटी की कसम क्यों खाई है, तो चलिए जानते हैं क्यों ऐसा क्यों किया है। बने रहिए वीडियो के अंत तक और आपको एक एक बात हम बताते हैं आखिर ऐसा उसने क्यों किया। यहाँ पे हर्ष छिकारा भाई ने रो रो के पूरी पब्लिक के सामने ये बोला कि थारा भाई जो है हर्ष छिकारा भगत सिंह को दोबारा ज़िंदा करना चाहता है और इसके लिए मेरे को आप सबके साथ की बहुत ज़रूरत है, इसलिए आप सब अपने भाई को एक हफ्ते के लिए प्लीज़ इतना सपोर्ट करो, इतना सपोर्ट करो कि मैं किसी भी मुसीबत में न आऊँ और आप सबकी जो भी सपोर्ट है वो मेरे साथ रहे और आप सबके सपोर्ट का मेरे को बहुत ही बहुत ही ज़रूरत है। अगर एक हज़ार भगत सिंह मैंने नहीं बनाए तो ये मैं फुल गारंटी दे रहा हूँ, तो प्लीज़ आप सब अपने इस भाई को सपोर्ट करो। मैं आप सबसे निवेदन करता हूँ। ये रो रो के छिकारा ने पूरी पब्लिक के सामने विनती की है और हर्ष छिकारा भाई ने रो रो कर ये बोल ही दिया कि मैं अपनी छः महीने की बेटी की कसम खा के बोलता हूँ कि जब तक मेरे शरीर में खून की बूंद रहेगी तब तक आप सबके लिए लड़ता रहूँगा, ज़िंदगी में धोखा नहीं दूँगा। यहाँ पे भगत सिंह के बारे में ऐसी ऐसी बात हर्ष छिकारा भाई ने बताई है कि सबकी आंखें खुली की खुली रह गई। और हर्ष छिकारा ने ये भी बोला है कि कभी भी भगत सिंह ने जातिवादी में कभी भी भेदभाव नहीं किया। और हर्ष छिकारा भाई ने ये भी बोला कि ये जो जातिवादी का ये में जो भी भेदभाव है दुनिया में पब्लिक में चल रहा है, मैं उसे मिटाना चाहता हूँ, एक परसेंट भी उसे नहीं रखना चाहता, उसे बिल्कुल जड़ से ख़त्म करना चाहता हूँ। और हर्ष छिकारा भाई ने ये भी बोला कि जब तक जवान का, किसान का, मजदूर का और दलित का सत्ता की कुर्सी पे नहीं बैठेगा, अगर ईब ईब की बार हमने गोहाना जीत लिया तो अगली अगली बार सभी गरीब बच्चों की, जितने भी गरीबों के बच्चे हैं सभी को मैं कुर्सी पर बिठाऊंगा, ये मेरा वादा है पूरी पब्लिक के सामने। और उसके बाद मैं पूरा हरियाणा को जीत के दिखाऊंगा, इतने अच्छे अच्छे काम करके आप सबको दिखाऊंगा। यहाँ पे हर्ष छिकारा भाई ने बोला कि शनिवार के दिन 28 सितंबर, जिस दिन भगत सिंह भाई ने जन्म लिया था उस दिन भी शनिवार ही था और अब भी शनिवार ही है। तो मैं चाहता हूँ आप सब मुझे सपोर्ट करें और मैं हर एक जो भी गरीब का बच्चा उसे अपनी जो मेरी इच्छा है कि सभी गरीब के बच्चों को भगत सिंह बना सकूं, तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करो। यहाँ पे हर छिकारा भाई ने बताया कि भगत सिंह जब जेल में गया था तो वहाँ पे एक मोगा थी जिसका नाम वाल्मीकि था। तो उसने भगत सिंह को बोला था कि भाई, मैं आपको अपने हाथ से रोटी खिलाऊंगी। तो भगत सिंह ने ये बोला कि बहन, तुम जाओ और अपने घर से मेरे लिए रोटी लेके आओ। लेकिन मोघा ने बोला कि भैया, आप इतने बड़े चौधरी और वहाँ के रहने वाले आदमी हो और मैं एक वाल्मीकि समाज से हूँ और आप मेरे हाथ की और मेरे घर की रोटी कैसे खाओगे? लेकिन भगत सिंह ने ये बोला था कि आप भले ही कुछ भी बोलो, लेकिन मैं इस सबको नहीं मानता हूँ। मैं आपको जब देखता हूँ तो मुझे आप में मेरी बहन नज़र आती है और मैं आपके घर की ही रोटी खाऊंगा। जब तक आप अपने घर से रोटी नहीं लेके आओगे, मैं बिल्कुल भी नहीं खाऊंगा। और यहाँ पे ये सब बताते हुए हर छिकारा भाई ने बोला है कि अगर मैं आप सबको भगत सिंह की पूरी कहानी बताने लग गया तो आपको यहाँ पर बहुत टाइम लग जाएगा, इसलिए मैं आप सबको पता ही होगा, लेकिन सबको एक एक बात का भगत सिंह की बातों का नहीं पता, लेकिन आपको जानने का हक है तो आपको जानना भी चाहिए। लेकिन मैं अब आप सबको एक एक बात उसकी नहीं बता सकता, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप सब मुझे सपोर्ट करें और मैं हर एक जो भी गरीब का बच्चा है सबको भगत सिंह बनाऊं। और ये मेरा इसलिए सभी पब्लिक, जितनी भी पब्लिक वहाँ पे इकट्ठा हुई थी, सभी से हाथ जोड़कर और रो रो कर हर छिकारा भाई ने अपने बेटे की कसम खाते हुए ये बोला कि मैं अपनी बेटी की कसम खा रहा हूँ, अगर मैं अपने एक वादे से मुकरूँ तो। और ये बोला कि प्लीज़ आप सब मुझे सपोर्ट करो ताकि मैं अपने सपनों को आप सब के लिए, और ये मेरा एकले का सपना नहीं आप सब का है, और मैं उन्हें पूरा कर सकूँ। तो वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और हर छिकारा भाई ने जो जो भी बात बोली है उसके बारे में भी प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में शेयर ज़रूर कीजिएगा। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना बिल्कुल भी न भूलें और शेयर करना तो बिल्कुल भी न भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और जो भी चैनल पे नया आया है प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में मिलने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब बटन दबाना बिल्कुल भी नहीं भूलें। जब तक के लिए बाय बाय।